दीपक डागर भारतिय जनता पार्टी के प्रात्मिक सदेश भी नहीं है जो प्रारत्मिक सदेश थे और जिन्होंने पार्टी की खिलाफत करके चुनाव लड़ा था वो कल मानिय मौनलाल बडोली जी के मायदम से निकाले जा चुके हैं अगर वो भारतिय जंता पार्टी के प्रार्थ में सदेश्य भी हैं तो अपनी परची का नंबर और वो बताएं हमारी पार्टी के अंदर गद्दारों के लिए कोई जगह नहीं होती है जो पार्टी के अंदर रहते हैं वो पार्टी की सेवा करते हैं जो चुनाव लड़ने के बावजूद खिशाने बिल्ली खंबा नोचे 16,000 वोट ले करके वो सोचते हैं कि पार्टी के परदिकारी या पार्टी के वो प्रार्टी के जब सदेश्य भी नहीं है तो भार्टी जनता पार्टी के बोलने का उन्हें कोई अधिकार नहीं है ऐसा कुछ नहीं है ये सब बेकार की बाते हैं मैं देखिए रशिन पाल जी के नेतरे परसे मैं ही चुनाव लड़ा था और उनके आसीरो आसे मैंने पचास जार के बोट ली है खार्जी चलती रहती है बाकि ये लोग जो है ये भार्टी जनता पार्टी की कल्चर को मेरे को भी समझने में टाइम लगा था मैं ये नहीं कहता भार्टी जनता पार्टी की कल्चर को ना जानते हैं, ना मानते हैं, ना लोगों के दिमाग में कोई चीज है, जब वो मेरे को बड़ा अजीब सा लगा, मैंने वो वीडियो देखा था, कि भारतिये जनता पार्टी का सदे से हूँ, और अभी तेरे पास मेंबर सिप तक तो है नहीं, तो किस बात पर भारतिये जनत लड़े, उनके प्रतियासी के सामने चुनाव लड़ रहे हो, जन्ना एक जनता पार्टी और आजाद समाज पार्टी के समर्थन से लड़ रहे हो, तो तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है, ये बरगला करके जनता को बिवकूफ बनाना चाहते हैं, इसलिए मैं आप से के म उत्वी के सकता है